Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज के इस एजुकेशनल वीडियो में बच्चों हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास नाइन्थ के English Supplementary Reader के chapter number five The Happy Prince को। बच्चों ये इस चैप्टर का पार्ट वन वीडियो है, पार्ट टू का लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरू हमारा chapter The Happy Prince. ठीक है, Happy Prince का मीनिंग आपको पता ही होगा, क्लास नाइन के स्टूडेंट हैं आप लोग, पता ही होगा। हैप्पी का मतलब खुश, प्रिंस का मतलब राजकुमार, जो राजा का बेटा होता है, राजा के साथ रहता है जो। ये चैप्टर है, काफ़ी इमोशनल स्टोरी है इस चैप्टर में, ऑस्कर वाइल्ड की लिखी हुई काफ़ी अच्छी स्टोरी है ये। The Happy Prince was a beautiful statue. इस स्टोरी में जो Happy Prince है वो एक सुंदर स्टैचू है, ठीक है, वो एक सुंदर मूर्ति है जो कि एक, अ, शहर में काफ़ी ऊँची जगह पे बनाई गई है। उसको गोल्ड से, गोल्ड से कवर किया गया है। उसके आँखों में सेफायर्स हैं, सेफायर्स यानी नीलम, यानी कीमती पत्थर होते हैं, प्रीशियस स्टोन्स होते हैं। और उसके तलवार में एक रूबी जड़ा हुआ है, रूबी भी एक तरह का डायमंड होता है, एक तरह का हीरा होता है। What did he want to part, why did he want to part with all the gold that he had and his precious stones? लेकिन ये Happy Prince चाहता है कि उसके रूबी, उसके सेफायर्स और उसकी बॉडी पे जो गोल्ड की सजावट की गई है वो सारी उसको उससे ले ली जाए। ऐसा वो Happy Prince क्यों चाहता है, यही इस चैप्टर में हमें समझाया जाएगा। तो चलिए करते हैं शुरू। काफ़ी अच्छा चैप्टर है, जुड़े रहें हमारे साथ। High above the city on a tall column stood the statue of the Happy Prince. शहर में काफ़ी ऊँची जगह पे एक टॉल कॉलम पे, ऊँचे पिलर पे, ऊँचे खंभे पे एक स्टैचू बनाया गया था Happy Prince का। He was gilded all over. Gilded का मतलब सोने से सजाया हुआ, सुनहरा बनाया हुआ। Thin leaves of fine gold, fine gold की छोटी छोटी पतली पतली पत्तियों से उसके स्टैचू को सजाया गया था। उसकी आँखों की जगह पे दो चमकते हुए सेफायर्स थे, ठीक है, सेफायर्स जेमस्टोन्स होते हैं। And a large red ruby glowed on his sword hilt. और एक बड़ा रेड कलर का रूबी, बड़ा एक रेड कलर का रूबी डायमंड जो है चमक रहा था उसकी स्वॉर्ड के अगले हिस्से पे, अपनी स्वॉर्ड की हिल्ट पे। One night there flew over the city a little swallow. एक रात उस शहर के ऊपर से एक छोटी चिड़िया, एक छोटा चिड़ा, एक छोटी सी छोटा स्वेलो जो है वो उड़ता है उस शहर के ऊपर से। उसके फ्रेंड्स, उस स्वेलो के फ्रेंड्स पहले से ही छह हफ्ते पहले इजिप्ट जा चुके थे। ये जो स्वेलो है यहाँ पे एक माइग्रेटरी बर्ड है। क्लाइमेट चेंज के साथ, मौसम में बदलाव के साथ ये अपनी रहने की जगह को बदल देते हैं। तो ये जो स्वेलो इस कहानी में बताया गया है ये एक माइग्रेटरी बर्ड है। इसके फ्रेंड्स छः हफ्ते पहले ही इजिप्ट चले गए हैं क्योंकि यहाँ पे सर्दियाँ आने वाली हैं और ये बर्ड्स सर्दियाँ नहीं सहन कर सकते, इसीलिए। But he had stayed behind, then he decided to go to Egypt too. लेकिन शुरू में तो वो अपने फ्रेंड्स के साथ नहीं गया, रुक गया था, लेकिन बाद में उसने भी जाने का डिसाइड कर लिया। सारा दिन वो उड़ता रहा और रात के वक्त वो उस शहर में पहुँचा। कौन से शहर में? जहाँ पे Happy Prince का स्टैचू था।
मुझे कहाँ रुकना चाहिए? Where shall I put up का मतलब मुझे कहाँ रेस्ट के लिए रुकना चाहिए? उसने सोचा शायद इस शहर ने कुछ ना कुछ तैयारियाँ तो ज़रूर कर रखी होंगी मेरे लिए। तो यहाँ पे थोड़ी ह्यूमरस टोन में कहता है वो, मजाकिया लहजे में वो कहता है कि शायद शहर ने मेरे लिए कुछ तैयारियाँ तो की होंगी। फिर उसने उस HAPPY PRINCE के स्टैचू को देखा जो एक बड़े कॉलम पे, एक बड़े पिलर पे बनाया गया था। मुझे, मैं वहाँ ठहरूंगा, मैं वहाँ रुकूंगा। ही क्राइड, वो <clears throat> अच्छे, मतलब अच्छे मूड की वजह से वो अपने आप से खुशी-खुशी कहता है, ओह मैं वहाँ रुकूंगा। It is a fine position, ये काफ़ी अच्छी पोजीशन है, with plenty of fresh air, यहाँ पे काफ़ी ताज़ी हवा भी आ रही है। इसी so he alighted just between the feet of the Happy Prince, इसीलिए वो उतर गया उस HAPPY PRINCE के पैरों के बीच में। I have a golden bedroom, मेरा बेडरूम तो सोने से सजा हुआ है, वो HAPPY PRINCE की तरफ देखते हुए कहता है। He said softly to himself as he looked around, अपने चारों तरफ देखता है जब वो कहता है कि मेरा बेडरूम तो सोने से सजा हुआ है, गोल्डन है। और वो सोने की तैयारी करता है, लेकिन जैसे ही वो अपना सिर अपने विंग के नीचे रख के सोने की तैयारी कर रहा होता है, तभी पानी की एक बहुत बड़ी ड्रॉप, पानी की एक बहुत बड़ी बूंद उसके ऊपर गिरती है। What a curious thing, कितनी अजीब सी बात है, ठीक है, कितनी क्यूरियस बात है। वो चीखता है, वो कहता है अपने आप से, आसमान में एक भी बादल नहीं है, तारे बिल्कुल साफ-साफ नजर आ रहे हैं, ब्राइटली शाइन कर रहे हैं, लेकिन फिर भी बारिश हो रही है। फिर एक और बूंद गिरती है। जब वो अपने आप से यही सब कह रहा होता है तो तभी एक और बूंद गिरती है। What is the use of the statue if it can not keep the rain off, इस स्टैचू का फायदा ही क्या है जब ये मुझे बारिश से नहीं बचा सकता, वो कहता है। मुझे शायद किसी चिमनी पोट में जगह लेनी चाहिए, किसी चिमनी में जगह लेनी चाहिए मुझे। And he determined to fly away, और वो तैयारी करता है उड़ के कहीं और जाने की। लेकिन जैसे ही वो अपने विंग खोलने लगता है, जैसे ही उसके विंग खोलने से पहले ही तीसरी ड्रॉप उसके ऊपर गिरती है। वो ऊपर की तरफ देखता है, ओ what did he सी, उसने क्या देखा? उसने एक ऐसी चीज देखी जिसका उसने एक्सपेक्टेशन नहीं किया था। HAPPY PRINCE की जो आँखें हैं वो आंसुओं से भरी हुई थी। HAPPY PRINCE का जो स्टैचू है वो रो रहा था। And the tears were running down his golden cheeks, सोने से बने हुए इसके गालों पे से आँसू नीचे की तरफ आ रहे थे। उसका फेस मूनलाइट में इतना सुंदर दिख रहा था, चाँद की रोशनी में उसका फेस इतना सुंदर दिख रहा था कि जो छोटा स्वेलो था उसको दया आ गई उस स्टैचू के ऊपर, उस रोते हुए स्टैचू के ऊपर। Who are you, he said, तुम कौन हो? स्वेलो पूछता है HAPPY PRINCE से। I am the HAPPY PRINCE, मैं HAPPY PRINCE हूँ। Why are you weeping then, asked the swallow. फिर स्वेलो पूछता है, फिर तुम रो क्यों रहे हो? जब तुम HAPPY PRINCE हो तो तुम रो क्यों रहे हो? You have quite drenched me, तुमने अपने आंसुओं से मुझे भिगो दिया है। ड्रेंच्ड का मतलब भिगा देना, पानी डाल देना।
जब मैं जिंदा था और मेरे पास इंसानी दिल था, जब मैं जिंदा था तो मेरे पास इंसान का दिल था। उस स्टैचू ने आंसर किया, मुझे पता नहीं था उन दिनों में कि आँसू क्या होते हैं, क्योंकि मैं महल में रहता था जहाँ पे दुखों को एंट्री की इजाज़त नहीं है, यानी महल में रहने वालों को कोई दुख ही नहीं होता, उनके पास सारी चीज़ें अवेलेबल होती हैं। मेरे कोर्टियर्स, मेरे दरबारी, मेरे दरबार में रहने वाले लोग मुझे HAPPY PRINCE कहते थे और मैं हैप्पी था भी। इंडीड का मतलब वास्तव में, असलियत में, असलियत में मैं खुश रहता था हमेशा, मुझे दुख नाम की चीज़ का पता ही नहीं था। So I lived and so I died, ऐसे ही खुशी खुशी मैंने ज़िंदगी गुजारी और ऐसे ही मैं गुजर गया, मर गया एक दिन। And now that I am dead they have set me up here so high, और अब जब मैं मर गया हूँ तो उन्होंने मुझे इतनी ऊपर शहर में जगह दी है that I can see the ugliness and all misery of my city, कि मैं अपनी शहर की अगलीनेस को यानी बदसूरती को, पहले मैंने जब मैं ह्यूमन था तब मैंने सिर्फ खूबसूरती देखी, लेकिन अब मैं बदसूरती भी देख पा रहा हूँ, मिजरी, लोगों के दुख को भी देख पा रहा हूँ। And though my heart is made of lead yet I can not choose but weep. वैसे तो मेरा दिल अब लेड का बना हुआ है, ह्यूमन हार्ट भी नहीं है मेरे पास, मेरा दिल लेड का बना हुआ है, लेकिन फिर भी मैं सिर्फ रो ही सकता हूँ, इनकी कोई मदद नहीं कर सकता जो लोग दुखों से गुजर रहे हैं। तो HAPPY PRINCE कहता है, ये समझाता है कि मेरे आसपास जो लोग हैं, मेरे आसपास जो घर हैं, उन घरों में काफ़ी लोग दुख हैं, दुखी हैं और उनके दुख को देख के मैं भी रो रहा हूँ, मैं कुछ और कर ही नहीं सकता। What is he not solid gold, said the swallow to himself. Swallow अपने आप में कहता है, क्या इसका हार्ट गोल्ड का नहीं बना हुआ, लेड का बना हुआ है? स्वेलो कहता है अपने आप से। He was too polite to make any personal remarks. वो ये बात बोलता नहीं है क्योंकि वो काफ़ी पोलाइट था अब बिहेवियर में, ठीक है, काफ़ी विनम्र था, और उसको लगता है कि अगर वो ये बात, वो ये बात सोचता तो है अपने मन में लेकिन बोलता नहीं है, उसको लगता है कि ये इंसल्ट हो जाएगी एक तरीके से HAPPY PRINCE की। फार अवे, दूर कहीं, continued the statue in a no low musical voice. Musical सी आवाज़ में, रिदमिक आवाज़ में स्टैचू कंटिन्यू रखता है। Far away in a little street there is a poor house. दूर कहीं एक गली में एक गरीब घर है। One of the windows is open, एक खिड़की खुली हुई है। And through it I can see a woman seated at a table. और उस खिड़की में से मैं देख पा रहा हूँ कि एक औरत एक मेज पे बैठी हुई है, उसका चेहरा पतला है और वोन, वोन का मतलब जैसे बूढ़ी हो चुकी है, काफ़ी काम करके थक चुकी है, ऐसा चेहरा, थका हुआ चेहरा है उसका। She has coarse red hands with pricked by the needle. उसके रफ हाथ हैं, रेड कलर, रेड कलर के हो चुके हैं उसके हाथ काम कर करके। Pricked, all pricked by the needle, और उसके हाथों में नीडल के भी घाव है, नीडल के भी जगह ही हैं। For she is a seamstress, क्योंकि वो एक सीमस्ट्रेस है। सीमस्ट्रेस का मतलब दर्जी का काम करती है, सीलने का काम करती है वो। She is embroidering flowers on a satin gown for the loveliest of queen's maids of honour. वो एम्ब्रॉयडरी कर रही है। एम्ब्रॉयडरी का मतलब कढ़ाई कर रही है, एक ड्रेस के ऊपर फूल बना रही है। वो एक ड्रेस के ऊपर फूल बना रही है, एक सेटिन गाउन के ऊपर, एक गाउन के ऊपर, ठीक है, फूल बना रही है क्वीन की मेड्स ऑफ ऑनर के लिए। मेड ऑफ ऑनर होता है जो मुख्य सेविका होती है, रानी की जो मेन सर्वेंट है, जो मेन सेविका है, जो मेन मेड है, ठीक है, उनमें से जो सबसे प्यारी मेड है रानी की, रानी की जो सबसे फेवरेट जो मेड है, उसके लिए वो एक गाउन के ऊपर, अ, जो है फूलों का डेकोरेशन कर रही है। और वो जो गाउन है उस मेड ऑफ ऑनर को, उस मेड को अगले कोर्ट बॉल में, कोर्ट में होने वाले अगले फंक्शन में, बॉल का मतलब है फंक्शन, अगले फंक्शन में पहनना है। In a bed in the corner of room her little boy is lying, lying ill. उसी कमरे में कोने में एक बेड लगा, लगा हुआ है जहां पे एक छोटा लड़का बीमार है, उसको फीवर है, उसको बुखार है और वो अपनी मदर से ऑरेंजेस मांग रहा है खाने के लिए क्योंकि वो भूखा है। उसकी मदर के पास देने के लिए कुछ नहीं है, सिर्फ रिवर वाटर है, सो ही is crying. इसलिए वो बेचारा पहली बात तो बुखार में है, दूसरा वो भूखा है, इसलिए वो रो रहा है क्योंकि उसकी मदर के पास उसको सिर्फ पिलाने के लिए नदी का पानी तो है, खिलाने के लिए कुछ भी नहीं है, वो इतनी गरीब है। स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, वो थोड़ा म्यूजिकल टोन यहाँ पे दी है राइटर ने हमें। चिड़िया चिड़िया प्यारी चिड़िया, will you not bring her the ruby out of my sword hilt. क्या तुम उस पुअर वुमन को मेरी स्वॉर्ड हिल्ट में मौजूद, मेरी तलवार में मौजूद रूबी निकाल के नहीं दे आओगे? यानी HAPPY PRINCE चाहता है कि जो लिटिल स्वेलो है वो उसकी तलवार का रूबी निकाल के उस सीमस्ट्रेस को दे आए। My feet are fastened to this pedestal and I can not move. मेरे जो पैर हैं वो इस पेडेस्टल से, पेडेस्टल यानी जिस पिलर के ऊपर उसको बनाया गया था, मेरे पैर इस पेडेस्टल से फासन्ड है, चिपके हुए हैं और मैं मूव नहीं कर सकता, नहीं तो मैं खुद जाके दे आता। I am waited for in Egypt, मेरा इजिप्ट में वेट किया जा रहा है, स्वेलो ने कहा। मेरे फ्रेंड्स नाइल रिवर, नाइल जो है वो <clears throat> काफ़ी फेमस रिवर है इजिप्ट की, मेरे जो फ्रेंड्स हैं, मेरे जो दूसरे स्वेलो फ्रेंड्स हैं वो नाइल रिवर पे ऊपर नीचे उड़ रहे हैं, ठीक है, नाइल रिवर के ऊपर उड़ रहे हैं, वो बड़े-बड़े लोटस फ्लावर से बातें कर रहे हैं, वो जल्दी ही सोने के लिए चले जाएंगे, तो वो लोग मेरी वेट की जा रही है वहाँ पे, मुझे भी उनके साथ होना चाहिए। HAPPY PRINCE ने स्वेलो से पूछा कि वो एक रात के लिए, सिर्फ एक रात के लिए उसके पास रुक जाए और उसका मैसेंजर बने, ठीक है, उसका संदेश, उसका सामान जो है वो पहुंचा के आए जिसको वो देना चाहता है। The boy is so thirsty and the mother so sad, he said. लड़का काफ़ी प्यासा है और मदर काफ़ी उदास है क्योंकि दोनों के पास ही वो चीज़ें नहीं है जो उनको चाहिए। I don't think I like boys, मुझे तो लड़के बिल्कुल पसंद नहीं है। स्वेलो ने आंसर किया, I want to go to Egypt, मुझे तो इजिप्ट जाना है, मैं किसी लड़के की हेल्प नहीं करने वाली वाला, स्वेलो कहता है। लेकिन HAPPY PRINCE इतना उदास दिखाई दे रहा था कि वो जो लिटिल स्वेलो है वो ही वो सॉरी फॉर हिम, उसको उस HAPPY PRINCE के ऊपर दया आ रही थी।
It is very cold here he said, but he agreed to stay with him for one night and be his messenger. काफ़ी ठंड हो चुकी है, वैसे तो काफ़ी ठंड हो चुकी थी और स्वेलो ठंड बर्दाश्त नहीं कर सकता था, उसकी स्पीसीज ही ऐसी थी, उसकी प्रजाति ही ऐसी थी, इसी तरह का बर्ड था वो। लेकिन फिर भी वो उस Happy Prince की मदद करने के लिए, उसका मैसेंजर बनने के लिए एक रात के लिए वहाँ रुकने के लिए तैयार हो जाता है। Thank you little swallow said the prince. Thank you कहता है प्रिंस उस स्वेलो को। स्वेलो ने उस बड़े से रूबी को प्रिंस की तलवार से निकाला और उसको अपनी चोंच में दबा के उड़ गया। शहर की छतों के ऊपर से जो है उड़ने लगा उस बड़े से रूबी को अपने चोंच में दबा के। वो कैथेड्रल टावर, कैथेड्रल टावर यानी शहर का जो बड़ा चर्च था उसके पास जो टावर था उसके पास से वो गुजरता है। उस white marble angels were sculpted, sculptured. उस कैथेड्रल टावर के पास वाइट मार्बल से एंजल्स बनाए गए थे। एंजल्स कौन होते हैं? भगवान के फरिश्ते बनाए गए थे। वो पैलेस के पास से गुजरता है, महल के पास से गुजरता है और डांसिंग की आवाज़ उसको सुनाई देती है, यानी महल में अभी भी एंजॉयमेंट हो रही है। तो यहाँ पे देखो फैक्ट दिखा रखा है एक तरीके से कि महल के लोग किस तरीके से एंजॉय कर रहे हैं, उनको अपनी सब्जेक्ट्स की फिक्र ही नहीं है। A beautiful girl came out on the balcony with balcony with her lover. एक सुंदर लड़की अपने लवर के साथ बालकनी में आती है, बालकनी में आती है, महल की बालकनी में आती है। I hope मेरी ड्रेस जो है वो टाइम से तैयार हो जाए आने वाले फंक्शन के लिए, स्टेट बॉल के लिए, आने वाले फंक्शन के लिए। वो कहती है, वो लवर कहती है अपने, वो लेडी के, वो ब्यूटीफुल लेडी कहती है अपने लवर से, I have ordered flowers to be embroidered on it but the seamstresses are so lazy. मैंने, अ, एक सीमस्ट्रेस को, एक लेडी को, सिलाई करने वाली लेडी को उसके ऊपर फ्लावर्स एम्ब्रॉयडर करने का ऑर्डर दिया है, लेकिन आजकल की सीमस्ट्रेसेस का बहुत आलसी हैं, काम करके राजी ही नहीं है। तो देखिए क्या दिखाया गया है चैप्टर में, काफ़ी मतलब इमोशनल सी जो है पिक्चर हमारे सामने लाने की कोशिश की है हमारे राइटर ने। ठीक है, एक तरफ तो वो पैलेस में फंक्शन को एंजॉय कर रही है, अपनी लाइफ को काफ़ी एंजॉय कर रही है, और जिस सीमस्ट्रेस को उसने अपना गाउन एम्ब्रॉयडर करने के लिए दिया, दिया है वो बेचारी काफ़ी बुरी कंडीशन में है, लेकिन फिर भी ये जो क्वीन की मेड है ये फिर भी उसको बुरा बता रही है कि वो आलसी है, काम ही नहीं करती है, जबकि असली कंडीशन क्या है सीमस्ट्रेस की वो हम ऊपर पढ़ चुके हैं। वो रिवर के ऊपर से गुजरता है और उन लैंटर्न्स को, उन लालटेनों को, उन लैंटर्न्स को देखता है जो कि शिप्स की मास्ट पे, शिप्स के ऊपर वाले हिस्से पे लटकी हुई थी। आखिरकार वो उस गरीब सीमस्ट्रेस के घर पे पहुँच जाता है और अंदर देखता है। The boy was tossing, tossing feverishly on his bed. जो लड़का था वो बुखार की वजह से अपने बेड पे करवटें बदल रहा था, तंग था काफ़ी। और जो मदर थी वो सो चुकी थी क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा थक चुकी थी काम कर करके, एम्ब्रॉयडरी कर करके।
इन ही हॉप्ड, वो उछल के अंदर गया, उस बड़े रूबी को टेबल, उस विमेन की टेबल के पास रखा। थिम्बल क्या होता है, जो सीमस्ट्रेसेस होती हैं वो अपने अंगूठे में एक तरह का पहनती हैं एक, वो सिलाई करते हुए, तो उसको थिम, वो थिम्बल कहा जाता है। तो थिम्बल के पास, विमेन के अंगूठे के पास जो है वो उस ग्रेट रूबी को रख देता है। फिर वो उस बेड के चारों तरफ धीरे से उड़ता है, अपने पंखों को फ्लैप करते हुए उस लड़के के फोरहेड पे, उस लड़के के माथे पे हवा करता है अपने विंग से। How cool I feel, और मुझे काफ़ी ठंडक महसूस हो रही है, लड़का कहता है। I must be getting better, शायद मैं अब अच्छा फील कर रहा हूँ, अब शायद ठीक हो रहा हूँ। And he sank into a delicious slumber, और वो एक काफ़ी मीठी नींद में, स्लम्बर का मतलब होता है नींद में, ठीक है, वो एक मीठी और गहरी नींद में चला जाता है वो लड़का। तो यहाँ पे उस लिटिल स्वेलो ने क्या किया, उस ग्रेट रूबी को तो पहुंचाया ही, उस सीमस्ट्रेस की तो मदद की ही, साथ ही उस बीमार लड़के को भी थोड़ा आराम दिया, उसके माथे के पास हवा की, उसको ठंडक पहुंचा रही और लड़का जो है वो सो गया। फिर वो जो स्वेलो है वो वा-, HAPPY PRINCE के पास वापस आ जाता है उड़ के, और जो भी स्वेलो ने किया था वो सब बता देता है। It is curious he remarked, but I feel quite warm now although it is so cold. वो स्वेलो कहता है कि वैसे तो आसपास काफ़ी ठंड है, लेकिन फिर भी मुझे गर्म, गर्माहट का एहसास हो रहा है, पता नहीं क्यों, स्वेलो कहता है। This is because you have done a good action, ऐसा इसीलिए क्योंकि तुमने एक अच्छा काम किया है, इसीलिए तुम्हें अच्छा फील हो रहा है अंदर से, प्रिंस कहता है। लिटिल स्वेलो जो है वो सोचने लगता है कि असल में ऐसा हो सकता है, और फिर वो लिटिल स्वेलो भी सोच जाता है, सो जाता है। Thinking always made him sleepy, क्योंकि जब भी वो सोचता है तो उसको नींद आ जाती है। ये स्वेलो की आदत थी, इसलिए वो सोचता है कि असल में प्रिंस जो कह रहा है वो सच है, ऐसा सोचते सोचते वो सो जाता है। जब दिन होता है, सुबह होती है, तो वो रिवर जाता है उड़ के, वहाँ जाके नहाता है। आज रात मैं इजिप्ट जाऊँगा, स्वेलो कहता है अपने आप से। He was in high spirits at the prospect, वो ये सोच के, एट द प्रोस्पेक्ट यानी ये सोच के काफ़ी खुश था कि वो आज इजिप्ट के लिए निकलेगा। वो उस शहर के सारे मॉन्यूमेंट्स पे विजिट करता है, साइट सीइंग करता है वो वहाँ पे, और चर्च स्टीपल, चर्च के टावर पे काफ़ी लंबे टाइम तक बैठा रहता है, शहर का नज़ारा एंजॉय करता है। जब चाँद निकल आता है, यानी रात का वक्त हो जाता है, वो दोबारा HAPPY PRINCE के पास आता है उड़ के। क्या तुम्हारे पास इजिप्ट का कोई काम है? Have you any commissions for Egypt? क्या इजिप्ट में तुम्हारा कुछ काम है? वो कहता है I am just starting, मैं इजिप्ट के लिए स्टार्ट कर ही रहा हूँ, मैं इजिप्ट के लिए च-, अपनी जर्नी शुरू कर रहा हूँ। Swallow swallow little swallow said the prince, दोबारा फिर कहता है प्यारी चिड़िया, प्या-, please will you stay with me one night longer, क्या तुम एक और रात के लिए मेरे साथ रुक सकते हो? I am wanted for in Egypt, answer the swallow. Egypt में मेरा वेट किया जा रहा है, मुझे सब चाहते, मैं, मैं वहाँ जाना चाहता हूँ, इजिप्ट में मेरा इंतजार किया जा रहा है। Swallow swallow little swallow said the prince, far away across the city I see a young man in a garret. Swallow swallow प्यारे स्वेलो, प्रिंस कहता है इस शहर में काफी दूर मुझे एक यंग मैन दिखाई दे रहा है गैरेट में। गैरेट क्या होता है? जो घरों का ऊपर वाला हिस्सा होता है, ठीक है, उसको गैरेट कहा जाता है, परछत्ती बोल देते हैं जिसको हम कई बार। काफ़ी छोटा सा कमरा है घर में, ऊपर बना हुआ काफ़ी छोटा सा कमरा है, डिजमल सा कमरा है, वहाँ पे कोई ब्राइटनेस, कोई शाइनी चीज़ नहीं है वहाँ पे, ठीक है। तो एक गैरेट में एक यंग मैन है, he is leaning over desk covered with papers. वो जो है झुका हुआ है एक डेस्क के ऊपर और उस डेस्क के ऊपर चारों तरफ पेपर्स बिखरे हुए हैं। And in the glass by his side there is a bunch of withered violets. और उसके साइड में एक ग्लास रखा हुआ है जिसमें मुरझाए हुए वॉयलेट्स, मुरझाए हुए फ्लावर्स, मुरझाए हुए प्लांट्स, प्लांट्स लगे हुए हैं। यानी यहाँ पे कंपैरिजन किया है एक तरीके से, मेटाफोरिकली एक कंपैरिजन किया गया है कि लड़का भी उन फ्लावर्स की तरह मुरझाया हुआ है, लड़का भी काफ़ी थका हुआ है, ठीक है, और वो जो फ्लावर्स हैं वो भी मुरझाए हुए हैं। उसके जो बाल हैं वो ब्राउन है और क्रिस्प हो चुके हैं, उसके जो लिप्स हैं वो अनार की तरह लाल हो चुके हैं, उसकी बड़ी बड़ी और ड्रीमी आईज है, यानी वो सपने देखने वाला लड़का है। He is trying to finish a play for the director of the theatre. Theatre के डायरेक्टर ने उसको एक नाटक पूरा करने का काम दिया है, वो एक प्ले राइट है, नाटक लिखने वाला है वो एक। But he is too cold to write any more, लेकिन वो इतना ठंड महसूस कर रहा है कि वो लिख ही नहीं पा रहा है। There is no fire in the grate. Grate में यानी जहां पे आग जलती है वहां पे आग नहीं है। And hunger has made him faint, ठीक है, और भूख की वजह से वो लगभग बेहोश हो गया है। I will wait with you one night longer said the swallow. ठीक है, मैं तुम्हारे साथ एक रात और रुकूंगा, स्वेलो कहता है। Who really had a good heart. Swallow का भी दिल काफी अच्छा था, ठीक है, क्योंकि प्रिंस एक स्टैचू होकर जब अपनी सब्जेक्ट के लिए इतना सोच रहा है, स्वेलो तो फिर भी एक लिविंग बर्ड था। He asked if he should take another ruby to the young playwright, ठीक है, तो वो पूछता है चलो मैं एक और रूबी निकाल के उस प्ले राइट को, उस नाटक लिखने वाले को दे आता हूं। Alas I have no ruby nights now said the prince. ओहो, अब तो मेरे पास कोई रूबी ही नहीं बचा। My eyes are all I have left, मेरे पास मेरी आंखें हैं। They are made of rare sapphires, मेरी आंखें भी कीमती नीलम से, रेयर यानी कम मिलने वाला, सैफायर्स का मतलब नीलम एक तरह का प्रीशियस स्टोन होता है, कीमती पत्थर होता है एक तरह का, ठीक है। मेरी आंखें जो है वो रेयर सैफायर से बनी हुई हैं, which were brought out of India thousand years ago, जिनको हजारों साल पहले इंडिया से लाया गया था। वो स्वेलो को ऑर्डर देता है कि वो उसकी एक आंख निकाल के उस प्ले राइट को दे आए। He will sell it to the jeweller and buy firewood and finish his play, said. वो उसको ज्वेलर को बेच देगा सैफायर को, अपने लिए जलाने की लकड़ी खरीदेगा और फिर अपना प्ले जो है वो फिनिश कर पाएगा। Dear prince said the swallow, I can not do that and I he began to weep. Dear prince, मैं ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि इससे आपकी एक आंख चली जाएगी अगर मैं ऐसा करूंगा तो, ठीक है, आपकी आंख चली जाएगी इससे, इसलिए वो स्वेलो जो है रोने लगता है, नहीं मैं ऐसा नहीं करूंगा, आपका नुकसान नहीं करूंगा मैं।
Swallow swallow little swallow said the prince do as I command you swallow swallow प्यारी स्वेलो वही करो जो मैंने तुम्हें करने के लिए कहा है। Do as I command you जैसे मैंने तुम्हें कहा है प्लीज़ वैसा ही करो। तो स्वेलो ने प्रिंस की आँख निकाल ली और उस यंग मैन के गैरेट में उड़ के चली गई। अंदर जाना काफ़ी आसान था क्योंकि छत में एक छेद था। तो डार्टेड का मतलब छलांग लगाते हुए उसके अंदर से वो निकल गई, उस छेद से कमरे में चली गई। यंग मैन ने अपने हाथों, अपने सिर को अपने हाथों में दबा रखा था, बरी कर रखा था क्योंकि वो काफ़ी थका हुआ था। इसीलिए उसने बर्ड के अंदर आने की आवाज़ भी, बर्ड के विंग्स की फ्लटरिंग भी नहीं सुनी। बर्ड्स के पंख, बर्ड के पंखों की आवाज़ भी उस लड़के ने नहीं सुनी क्योंकि उस अपने, उसने अपने सिर को अपने हाथों के बीच दबा रखा था। और जब उसने ऊपर देखा तो उसने देखा कि ब्यूटीफुल सेफायर जो है वो विदर्ड वॉयलेट्स यानी मुरझाए हुए फूलों के पास एक ब्यूटीफुल सेफायर, एक बड़ा सा कीमती सेफायर रखा हुआ था, नीलम नीलम का पत्थर रखा हुआ था। I am beginning to be appreciated he cried ठीक है, अब मुझे तारीफ मिलने लगी है, अब मेरा फायदा होने लगा है, अब मुझे पसंद किया जाने लगा है, खुशी से वो प्ले राइट कहता है। तो स्टूडेंट्स पार्ट वन में इतना ही, आगे हम कंटिन्यू करेंगे इस चैप्टर को पार्ट टू में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आपके लाइक्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आप क्लास नाइन के स्टूडेंट्स हैं तो एक बार जाने से पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेक करें, वहां आपको अपनी क्लास के लिए अलग-अलग सब्जेक्ट्स का काम का कंटेंट देखने को मिलेगा, तो एक बार उसको चेक जरूर करें। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और दबा दें नोटिफिकेशन बेल आइकन को, ताकि जैसे ही हम कोई नया वीडियो अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे आपके डिवाइस तक। Thank you everyone.